नमस्कार, the Samachar Bharti में आपका हार्दिक स्वागत है। मिथिला क्षेत्र का विश्व प्रसिद्ध सिमरिया धाम गंगा तट पर कार्तिक महीने में कल्पवास की परंपरा काफ़ी प्राचीन है, जहां बिहार के लगभग सभी हिस्सों से विशेषकर मिथिला एवं नेपाल से हजारों श्रद्धालु पहुंचते हैं, जो जिला प्रशासन बेगूसराय के द्वारा निर्धारित किए गए स्थानों पर अपना छोटा छोटा पर्णकुटी बनाकर पूरे एक महीने तक कल्पवास करते हैं। सबसे पहले हमें यह जानना चाहिए कि कल्पवास है क्या। कल्पवास का मतलब है एक माह तक गंगा के तट पर रहते हुए वेदाध्ययन और पूजा पाठ करना। इन दिनों सिमरिया में कल्पवास मेले का आरंभ भी हो चुका है और अब यह कुछ दिनों में समाप्ति की ओर भी है। कल्पवास करने आए लोग अपने अपने पर्णकुटी में रहकर गंगा का सेवन करते हैं एवं अपने दिनचर्या में भगवान की सेवा में लगे रहते हैं। सैकड़ों धार्मिक खालसाओं से जुड़े लोग भी अपने अपने खालसा के झंडों के साथ कल्पवास करते हैं। सामूहिक भोजन निर्माण एवं एकत्रित भोजन करना काफ़ी प्रचलित है इन खालसों में। पद्म पुराण में इसका जिक्र करते हुए महर्षि दत्तात्रेय ने कल्पवास के नियमों के बारे में विस्तार से चर्चा की है, जिसके अनुसार 45 दिन तक कल्पवास करने वाले को 21 नियमों का पालन करना होता है। पहला नियम है सत्यवचन, दूसरा अहिंसा, तीसरा इंद्रियों पर नियंत्रण, चौथा सभी प्राणियों पर दया भाव, पांचवा ब्रह्मचर्य का पालन, छठा व्यसनों का त्याग, सातवां ब्रह्म मुहूर्त में जागना, आठवां नित्य तीन बार पवित्र गंगा नदी में स्नान, नवां त्रिकाल संध्या, दसवां पितरों का पिंडदान, ग्यारहवां अंतर्मुखी जाप, सत्संग, संकल्पित क्षेत्र के बाहर न जाना, पंद्रहवां किसी की भी निंदा न करना, सोलहवां साधु सन्यासियों की सेवा करना, सत्रहवां जप जप एवं संकीर्तन, अठारहवां एक समय भोजन, उन्नीसवां भूमि शयन, बीसवां अग्नि सेवन और इक्कीसवां देव पूजन बताया गया है। इनमें से सबसे ज़्यादा महत्व ब्रह्मचर्य व्रत, उपवास, देव पूजन, सत्संग और दान का माना गया है। सिमरिया कल्पवास मेले में जिला प्रशासन बेगूसराय के द्वारा साफ सफाई, जल प्रकाश की व्यवस्था की जाती है। निर्धारित क्षेत्र में कल्पवास के लिए आए लोग अपना पर्णकुटी बनाते हैं तथा बड़े बड़े संतों की मंडली जो प्रायः खालसा के नाम से प्रसिद्ध होते हैं, वह भी अपना खालसा कल्पवास क्षेत्र में बनाते हैं, जहां पर कल्पवास करने आए लोग कल्पवास के अनुकूल आचरण करते हुए वेदाध्याय, पूजा पाठ एवं प्रवचन कीर्तन आदि लगातार करते रहते हैं। सायंकाल में गंगा आरती का मनो, मनोरम दृश्य भी इस कल्पवास मेले का प्रमुख आकर्षण है। इसके अतिरिक्त मेला क्षेत्र में अस्थायी दुकानों के अलावे भी मीना बाजार जैसी दुकानें सजाई जाती है और आवश्यकता की सभी वस्तुएं उपलब्ध होती है। मीना बाजार में छोटे छोटे बच्चों के खिलौने से लेकर उपयोगी बर्तन, चूड़ी, सिंदूर, प्रसाद जैसे चीज़ों भी उपलब्ध होते हैं। बताते चलें कि सिमरिया धाम के कल्पवास मेला को राजकीय मेला घोषित किया जा चुका है, किंतु अभी भी यहाँ की स्थिति विचारणीय है। पहले कल्पवास मेले के दौरान कल्पवासियों को जिला प्रशासन के द्वारा राशन सामग्री उचित मूल्य पर उपलब्ध कराए जाते थे, किंतु इन दिनों कई वर्षों से यह व्यवस्था बंद कर दी गई है, जिससे कल्पवासियों को कठिनाई तो होती ही है, साथ ही जिला प्रशासन से इसे फिर से शुरू करने की अपील भी की गई है।
दरभंगा जिला से आए हैं। जब यहाँ पे बाढ़ आया था, पानी आया था तो सबका खोपड़ी में पानी डूब गया था। खलसा वाला जो हुआ में मदद किया, सरकार से कोई मदद नहीं मिला है। कोई लाइट नहीं, बिजली नहीं, कुछ नहीं, किसी चीज़ का कोई व्यवस्था नहीं मिला।
हमारे यहाँ सब चीज़ सुविधा है। तीन ठो लेटरिन है, दो कल है, चापा है, समय समय पर सफाई भी होते हैं। केवल हम लोगों को राशन नहीं मिल रहा है।
और कोई समस्या?
और नहीं कोई समस्या, सब सही।
जी बाबा बताइए, इस कल्पवास मेले में सरकार के तरफ से क्या क्या सुविधाएं मुफ्त में आप लोगों को उपलब्ध कराई जा रही है?
मुफ्त में तो मुफ्त में सर यही लेटरिंग और चापाकल है और साफ़ सफ़ाई बिजली वाला तो पैसे ले रहा है और तो कुछ मिल नहीं रहा है। और तो राशन पानी नहीं मिल रहा है। कुछ नहीं कुछ नहीं।